कर देखो इसमें दो कुछिन है साइं एक एंट यू टी इसका फॉरेज टानस्वर्म निकलना दूसरा है एक स्टीर को स्टुन यू टी इन दोना जो इस सिंग्नल दे रहे हैं इनका हम से फॉररा टानस्वर्म पोछा गया तो देखो यहां पर ध्यान से देखो होगे तुम साइन टेंटी मल्टिप्लाइबा यू टी यह इस टाइब से पढ़ेंगे इसको जब यह दो फंक्शन मल्टिप्लाइब आते हैं तो हम कुन सी प्रोपर्टी उसकरते हैं मोडूलेशन वाली ठीक है मोडूलेशन की प्रोपर्टी में मैंने एक प्रूफ करके मोडूलेशन प्रोपर्टी क्या कहती थी हमने मैंने वाल फोर्मूले निकाल लेते ठीक है अगर कोई एफटी था उसमें साइन ओमेगा नोट टी एफटी की मल्टिप्लाइब करते हैं तो क्या होता है लन्यक्रफाइर देल्टा ऑमेगा नोटी माइनऊ डेलिटा ओमेगा माइनटी ठीक है यह ब्लाइक की लिए उसका तो आपने तो रहें पर मैंसको यूज़ करूँगा से की लिए देखते हैं पहले एक मोडूलेशन की प्रोपर्टी में तो यहां पर F T मेरा किसा काम करेगा यू टी का ठीक है जो F T मेरा यू टी बन जाएगा तो पहले मुझे वहीं निकार ना ठीक है यह प्रोपर्टी कैसा काम करती है F T का क्योंकि इसमें Sine Omega Note की जबी तो मैं मुल्टिप्लाइ करूंगा तो यह F T मेरा क्यों है यू टी तो यू टी का हमें पता फोरियर ट्रांसफर्म क्या होता है मैं पहला सोल्ड कर रहा हूं को पहले हैं तो हमें क्या कर आए हैं यह यह लैट एफ टी ब्रावर यू टी ठीक है त पाई डेल ओमेगा ठीक है यह सबको पता है अगर देखो अब इस function में मैं साय ओमेगा नोट की multiply करता हूं तो क्या change आता है जो भी f omega ता उसमें क्या जागा omega plus omega note omega minus omega note ठीक है तो पहले क्या करना उसी function में क्या करना अमेगा नोट को एड़ करना ठीक है फिर क्या करना उसी को घटा देना और सुरी यह ड्लता नहीं है यह एफ है यह क्या एफ है यह गलत दिया है पर मैं दोवार दियता हूं एफ ओमेगा प्लस ओमेगा नोट माइनस एफ ओमेगा माइनस ओमेगा नोट ठीक है यह होता है तो पहले एफ ओमेगा तो यह मेरा यह यह मेरा F T time पर और यह क्या मेरा X of omega यह क्या मेरा F of omega ठीक है तो जब मैं साइन T से में multiply करूंगा तब क्या होगा मेरा तो मैं साइन कितने से multiply कर रहा हूं 10 T से तो यानि omega note की value है 10 मेरा for a transform क्या हो जाएगा omega note की value यहां पर कितनी है 10 तो मुझे क्या करना J by 2 से multiply ठीक है यह मेरा F of omega यह क्या मेरा F of omega F of omega तो पहले omega को omega plus 10 करना ठीक है तो पहले omega plus 10 निकलो 1 upon J omega plus 10 plus pi del omega plus 10 ठीक है इतना निकालती है फिर क्या करना है minus F omega minus omega note यानि omega note की value है 10 तो इसमें क्या करूंगा अब मैं अब मेंगा को ओमेगा माइनस 10 से replace कर दूंगा यानि ओमेगा माइनस 10 ओमेगा माइनस 10 प्लस पाई डेल ओमेगा माइनस 10 ठीक है तो यहां से हमें क्या मिल गया साइन एंटी यूटी का fourier ट्रांस्वर्म क्या आ गया जे अपॉंट टू इसको अप्सॉल करना रहे गया बस तो यह कितना जाएगा one अपॉंट J ओमेगा प्लस 10 प्लस five डेल्टा ओमेगा प्लस 10 माइनस हो जागई माइनस वन अपॉंट J ओमेगा माइनस 10 माइनस माइनस पाई टेल ओमेगा माइनस ठीक है इसको उपर कर देते हैं अब इसको बस सॉल कर लो जितना याद है सिंप्लिफाइब कर सकते हो साइन गार्ट साइन दस्टी न ह Breakfast का फ्डॉय ट्रांस्टो में है सिंप्लिफ शाष सच छो यह बन अपोन वाले टर्म में इन में सायगा मनें लेवलू तो एक इतना ओते हैं लगे ऐंनप उमेगा प्लस दस माइनस वन अपल ओमेगा माइनस दस तीक है और जो यह यह ड्त आल में से क्या कुमन है पाई पाई कुमन लेता हूं क्या बचेगा अंदर टेल्टा ओमेगा प्लस दस टेल्टा ओमेगा माइनस दस तो यह कितना जाएगा साइन 10T ut j upon two बाहर अभी यहां पर जब मैंने lc m लिए कितना उचेगा यह जाएगा ओमेगा प्लस दस ओमेगा माइनस दस तो ओमेगा माइनस दस सीधार आया यह और माइनस बन की ओमेगा प्लस सा करेंगे तो माइनस ओमेगा माइनस का दस आएगा पिलस पाई डेल्टा ओमेगा प्लस दस डेल्टा ओमेगा माइनस दस ठीक है अब मैं क्या करता हूँ यहां तो यह कैंसल हो जाँगे ओमेगा वाले टम तो तो उपर हो गया माइनस का 20 उपर हो गया यह साइन 10T योटी जे अपवन टू की मिल्टिप्लाइ कर देता हूं अंदर जे अपवन टी अपवन अपवन जे उपर कितना बचा है यहां पर माइनस का 20 और यह क्या हो जागा दूनों ही मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्या हो जागा मेग स्कार मैंनस 10 का स्क्वार याने 100 प्लस बींटु ए मैनुस भी क्या होता स्क्राइस प्लस जे वाईटु कि हांप effort करेंगे तो यह पाई वाई टू हो जाएगा डेल्टा ओमेगा प्लस 10 माइनुस डेल्टा ओमेगा माइनस तस ठीक है तो ये कितना आगया है यहां से, जे से तो जे चैंसल हो गया और दो से, जो ये इसको काट देगा मैंनेस दस बार U of T ये इसका फोरियर टांस्वर्म तो ये कितना होचेगा मैंनेस दस अपुण ओमेगा स्कॉर मैंनेस तो, पिलस चे पाइवाइटू डेल्टा ओमेगा प्लस दस मैंनस डेल्टा ओमाइगा बाइनस तस यह क्या इसका आंसर है ठीक है इस जादे स्वल्ब नहीं कर सकते यह इसका आंसर है इस बढ़ते रागे तरफ सेकंड जो कोशन था वो कितना था तो कोस वाले के लिए मैंने हमबग दिया तो क्या बताया कैसे क्या होगा तुमने यह क्या होगा अगर एफटी का फोरेड ट्रांस्वर्म आंसर जाएगा मैं वह लिख रहा हूं एफ ओफो मेगा है अगर मैं को से मल्टिपलाई करता हो, को सोमेग नौट D सी इस मैं मल्टिपलाई कर दूं तो ट्रांस्वर्म पर क्या फ़र्क परता है यहा आता बना पोंट वाहर F ओमेग प्लस सोडे एफ एफ के उमेगा प्लस ओमेगाोट पिलस एफ ओमेगा मैनस ओमेगा नॉल्ट यह अगण ओगा जब प्रूफ क्या होग हुआ उड़े तैक्व कैजी में तुर में तुरा यहां पर उंहीं तो बस इसका प्रूफ करते हैं यूट प्लस पाई डेल्टा ओमेगा ठीक है यह होता है जब मैं कोस से मल्टिप्लाइब करूंगा तो क्या होगा मेरा कोस ओमेगा नोट यानि टूटी मल्टिप्लाइबाइब यूटी इसका Fourier Transform ठीक है तो ओमेगा नोट की वैली यहाँ पर कितनी है तो पहले एफ ओमेगा प्लस ओमेगा नोट निकालूँगा ठीक है तो मैं इसमें क्या कर दूँगा और ओमेगा प्लस दो रग दूँगा ठीक है तो पहले वन बाई टू तब आ रही है फॉर्मूले के साब से अ यानि फंक्शन में इस वाले में क्या कर दूँगा मैं ओमेगा को ओमेगा प्लस दो रग दूँगा ओमेगा प्लस दो हो जाए यह वाई डेल्टा ओमेगा प्लस दो ठीक है इसके बाद क्या है पिलस एफ ओमेगा माइनस ओमेगा नोट में यानि इसी फंक्शन में क्या कर तो डिल्टा ओमेगा माइनस दो यह तब आई अब क्या इसको बस सॉल करना रह गया है इसको सिंप्लिफाइड कर देते हैं जल्दी जल्दी कि इसलिए मैं नहीं कहाता कि प्रोपर्टी जो ना काफ इंप्रटेंट एक प्रोपर्टी पर ही जातर कुशन आते हैं है तो यह ऊपद प्लस के इत वाले जो ट्रम हैं इंको एक पासिल देता हूं मैं जीकम लिक PERSON कितना बचा अबकर यह 1 अपन ओमेगा प्लस 2 पiquest 1 अपन ओमेगा माइनस 2 और यह मैं सब प्लाइक सब पाइक मैं निकाल देता है फिसको सोल कर लेते हैं कितना आजाएगा यह को स्टू टी मल्टिप्लाइबाइए यू और टी का जो फॉर्या ट्रांस्वर्म में वह कितना आगे है वन अपॉन टू वन अपॉन जे इसका एल्सियम लिया है यहां पर ओमेगा प्लस दो ओमेगा माइनस दो तो जब इसका लेंगे एल्सियम ओमेगा माइनस दो ओमेगा प्लस दो प्लस पाई देल्टा ओमेगा प्लस दो टेल्टा ओमेगा माइनस तो यहां पर देखो टू से तो यह टू केंसिल हो गया तो उपर हो गया टू ओमेगा तो यहां पर यह कोस टू टी यू टी का फोरियर ट्रांस्फॉर्म उपर हो गया यह बन पन जे हो जागा कितना टू ओमेगा जीच प्लस ऑमेगा स्कार माइनस पोर ठीक है अधिर टू इसंब्लस गर देता हूंँ लस्पाई डेल्टा ओमेगा प्लस दो डेल्टा ओमेगा माइनस दो ठीक है, टू कंदर मल्टिप्लाइ कर देता हूं तो कितना हो जागा, टू से अगर मल्टिप्लाइ करता हूं कोस्ट 2T यू टी का फोरियर ट्रांस्वर्म 1 अपोण 2 1 अपोण J टू ओमेगा ओमेगा स्कार माइनस चार यह हो जाएगा पाई अपॉन दो डेल्टा ओमेगा प्लस दो डेल्टा ओमेगा माइनस दो ठीक है तो यहां दो से तो दो कैंसल हो गया तो यह टो जाएगा को जो टी यू टी कर फोर्यर ट्रांस्फॉर्म कितना गया अगर जो नुमेंटर में लियाना तो नुमेटर में लिया सकते हैं अगर नहीं ले आना चाहतीं तो ऐसी रख सकते तो तो इसामेगाई कैसा होता है लेज़े लिए लिख देताँ हूं J upon minus 1 ठीक है अगर ये नीचे क्या हो जागा है ये हैं पर ध्यान से देखो J upon J square J square की वहले होती है minus 1 ठीक है इससे minus 1 को में उपर लिख सेथा हो minus J की form में तो minus J हो गया यह सीधा minus J omega omega square minus 4 pi upon 2 delta omega plus 2 delta omega minus 2 ठीक है आप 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 लगो समझाय होगा अभी और और भी आम इसी प्रोपर्टी में कोशनों के बारे बात करने वाले इसमें जादा कुछ घबराने वाली बात नहीं है अब मैं वह तासन तरीके से कराने वाला हूं ठीक है अगर कोई फेट कहते हैं कहीं पेवी कमेंट करके पूछ ले ठीक है मैं बता दूंगा कहां मैं problem बता दूंगा कैसे करना ठीक है आप लोगों समझाया होगा फिलार इस वीडियो में इतना ही और थेंक्जिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स्ट प्रोब्लम के साथ